Everyone, today we read page number 98 सितारों की दुनिया सौर मंडल। हम जिस पृथ्वी पर रहते हैं वह सौर मंडल का एक छोटा भाग है। सूर्य इसके ग्रहों और उनके आसपास घूमने वाली चीज़ों को सामूहिक रूप से सौर मंडल या सोलर सिस्टम कहते हैं। हमारा सौर मंडल सूर्य और उसके ग्रहों से मिलकर बना है। सूर्य एक तारा है और सौर मंडल में आठ ग्रह हैं। पहले नौ ग्रह हुआ करते थे। आपको पता है प्लूटो जो है वो विलुप्त हो गया है। तो हमारे सौर मंडल में अब आठ ग्रह हैं। इनके नाम हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। कुछ साल पहले प्लूटो भी ग्रह माना जाता था, किंतु 2006 में वैज्ञानिकों ने प्लूटो को छोटा होने के कारण ग्रह की श्रेणी से हटा दिया। आइए आज हम इन ग्रहों के बारे में जानें। बुध इन ग्रहों में सूरज के सबसे करीब है, इसीलिए यह ग्रह सूर्य का एक चक्कर सबसे कम समय 88 दिनों में पूरा करता है। शुक्र सौरमंडल का सबसे चमकीला और गर्म ग्रह है। यह सूर्य का चक्कर 225 दिनों में पूरा करता है। इसका भार लगभग पृथ्वी के बराबर है। पृथ्वी के 70 प्रतिशत से अधिक भाग पर पानी है, इसीलिए पानी वाला ग्रह भी कहते हैं। पृथ्वी को पानी वाला ग्रह भी कहते हैं। सूर्य का जितना प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है, उसका एक तिहाई हिस्सा ही वह परावर्तित करती है। पृथ्वी का वायुमंडल सूर्य के प्रकाश को चारों ओर बिखेर देता है, जिसके परिणाम स्वरूप नीले रंग की आभा उत्पन्न करता है। इसी कारण पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है, जिससे दिन और रात होते हैं। ऐसा करने में इसे 24 घंटे लगते हैं। पृथ्वी को सूर्य का चक्कर लगाने में लगभग तीन सौ पैंसठ दिन लगते हैं, मतलब एक साल में वह पूरा चक्कर कर पाती है।
मंगल सौर मंडल में सूर्य से चौथा ग्रह है। पृथ्वी से इसकी आभा लाल दिखाई देती है, जिसके कारण इसे लाल ग्रह भी कहते हैं। मंगल पृथ्वी से बहुत छोटा है, लेकिन उसकी सतह का क्षेत्रफल पृथ्वी की सतह के बराबर है। मंगल पृथ्वी की तरह जीवन से भरा पूरा नहीं है, लेकिन इन सभी अंतरों के बाद भी मंगल की भौगोलिक स्थिति अच्छी है। बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसके वायुमंडल में बहुत सारे तूफान आते हैं। अलग-अलग तरह के तूफानों और बादलों के बनने के कारण यह ग्रह बहुत रंगीन दिखाई देता है। शनि सूर्य से छोटा और छठा ग्रह है। यह सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा और हल्का ग्रह है। यह सूर्य का चक्कर लगाने में पृथ्वी के 29.5 साल के बराबर समय लग लेता है। इस ग्रह के चारों ओर दिखाई देने वाले रिंग पत्थर और बर्फ के टुकड़ों से बने हैं। अरुण एक ऐसा ग्रह है जो अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। यह बहुत ठंडा ग्रह है। यह सूर्य से बहुत दूर है। अपनी धरती से तिरसठ गुना बड़ा यह ग्रह अपने छल्ले के कारण बहुत सुंदर लगता है। इसका गुरुत्वाकर्षण हमारी धरती से कम है। इसी कारण यदि धरती पर हमारा वजन 32 किलो है तो वहाँ पर सिर्फ 28 किलो ही रह जाएगा। अरुण ग्रह से सूर्य का एक चक्कर लगाने में चौरासी साल के बराबर समय लगता है। वरुण सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। यह सूर्य से लगभग 30 गुना अधिक दूर है, इसीलिए उसका ऊपरी वायुमंडल बहुत ही ठंडा है। वरुण देखने में चमकीले नीले रंग का है। इसके आठ चंद्र हैं जो इसके चारों ओर घूमते रहते हैं। नेक्स्ट देखिए पेज नंबर हंड्रेड पर आपका लेसन ट्वेल्व बापू का पत्र। इस पाठ का उद्देश्य है कर्तव्य बोध, पारिवारिकता, सेवा भाव, मदद करना और आत्मनिर्भरता।
प्रिय पुत्र, हर महीने एक पत्र लिखने और एक पत्र पाने का अधिकार मुझे मिला है। मेरे बारे में तुम जरा भी चिंता मत करना, मैं पूर्ण रूप से शांति में हूँ। आशा है कि बा अच्छी हो गई होंगी। मुझे मालूम है कि तुम्हारे कुछ पत्र यहाँ आए हैं, लेकिन वे मुझे नहीं दिए गए। फिर भी डिप्टी गवर्नर की उदारता से मुझे मालूम हुआ कि बा का स्वास्थ्य सुधर रहा है। बा और तुम लोग सवेरे दूध के साथ साबूदाना बराबर ले रहे होगे। और अब कुछ तुम्हारे बारे में कहना चाहूँगा। मैं यह जानता हूँ कि तुम्हें अपनी शिक्षा के प्रति असंतोष है। जेल में मैंने यहाँ खूब पढ़ा है। इससे मैं यह समझता हूँ कि केवल अक्षर ज्ञान ही शिक्षा नहीं है। सच्ची शिक्षा तो चरित्र निर्माण और कर्तव्य का बोध कराती है। यदि यह दृष्टिकोण सही है तो तुम सच्ची शिक्षा प्राप्त कर रहे हो। आजकल तुम्हें अपनी बीमार माँ की सेवा का अवसर मिला है। रामदास और देवदास को भी तुम संभाल रहे हो। यदि यह काम तुम अच्छी तरह और खुशी खुशी कर रहे हो तो तुम्हारी आधी शिक्षा इसी से पूरी हो जाती है। तो यह पत्र बापूजी ने लिखा है अपने बेटे को। इसमें उन्होंने यह बताया है कि शिक्षा का उद्देश्य केवल पढ़ाई करना नहीं होता है। आप अपने कर्तव्य को अच्छी तरह से निभा रहे हैं, वह भी शिक्षा का ही भाग है। नेक्स्ट देखिए पेज नंबर 101। आमोद प्रमोद एक निश्चित आयु तक ही शोभा देता है। बारह वर्ष की उम्र के बाद बच्चों को ज़िम्मेदारी और कर्तव्य का ज्ञान होना चाहिए। संसार में तीन बातें बड़ी महत्वपूर्ण हैं। इनको प्राप्त कर तुम संसार के किसी भी कोने में जाओगे तो अपना निर्वाह कर सकोगे। ये तीन बातें हैं अपनी आत्मा का, अपने आप का और ईश्वर का सच्चा ज्ञान प्राप्त करना। इसका मतलब यह नहीं कि तुम्हें अक्षर ज्ञान नहीं मिलेगा, वह तो मिलेगा ही, लेकिन तुम उसी की चिंता करो, यह मैं नहीं चाहता। इसके लिए तुम्हारे पास अभी बहुत समय है। अक्षर ज्ञान तो इसलिए होता है कि जो कुछ तुम्हें मिला है उसे तुम दूसरों को दे सको।
बागबानी यानी अपने हाथों से ज़मीन गोड़ना, खुरपी चलाना, निराई करना आदि खूब काम करना। भविष्य में हमें अपना जीवन निर्वाह इसी से करना है। मेरी इच्छा है कि अपने परिवार में तुम एक योग्य किसान बनो। सभी औजारों को सदा साफ और सुव्यवस्थित रखना। अक्षर ज्ञान में गणित और संस्कृत का पूरा ध्यान देना। भविष्य में संस्कृत तुम्हारे लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होगी। ये दोनों विषय बड़ी उम्र में सीखना कठिन होता है। संगीत में भी बराबर रुचि रखना। काम की अधिकता से मनुष्य को घबराना नहीं चाहिए और ना ही यह सोचना चाहिए कि यह कैसे होगा और पहले क्या करें। शांत मन से और सोच समझकर यदि तुमने सभी सद्गुणों को प्राप्त करने की चेष्टा की तो वे तुम्हारे लिए बहुत उपयोगी और मूल्यवान सिद्ध होंगे। मुझे यह भी आशा है कि तुम रोज शाम को प्रार्थना करते रहोगे और परिवार को श्री बेस्ट के यहाँ भी प्रार्थना में जाते होगे। सूर्योदय से पहले उठकर प्रार्थना करना बहुत ही अच्छा है। प्रयत्न पूर्वक एक निश्चित समय पर ही प्रार्थना करनी चाहिए। यह नियमितता तुम्हें अपने जीवन में आगे चलकर बड़ी सहायक सिद्ध होगी। तुम्हारा पिता मोहनदास। तो ये चैप्टर आप दोबारा से रीड करिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, पाठ के उद्देश्य को समझिए। This is your homework.